हमारे जीवन में टाइम मेनिजमेंट सबसे महतपून होता है। तब ही हम अपने कारज़े को सही ठंग से सही समय पर कर पाते हैं। हमारी सफलता हमारे द्वारा क्या गया समय का पिरबंधन तय करता है। हर व्यक्ति के पास फिरते एक दिन 24 गंटे होते हैं। पर कोई व्यक्ति समय का सही उपयोग करता है, तो कोई इसे यूँ ही बरबाद कर देता है, जो व्यक्ति अपने पिरत्येक दिन के 24 गंटे का सही से उपयोग करता है, उसके लिए सफलता आसान हो जाती है, अपने टाइम को मैनेज करने के लिए आप इन पॉइंट्स को फॉल जिस कारियों को करने में जितना समय लगता है, उसे उतने समय में ही पूरा करने की कोशिस करें, इसे आप अपने कामों को सही समय पर कर पाएंगे और ज़्यादा काम व्यवस्तित रोप से कर पाएंगे, इसलिए अगर आप किसी काम के लिए टाइम निर्धारित करते हैं, तो आपकी बोडी और माइंड उस काम को उसी समय पर करने के लिए तैयार रहते हैं, एक समय पर क्या कार्य ना करें, कभी भी एक साथ बहुत सारे कार्य ना करें, इससे आप एक भी कार्य सही धंग से नहीं कर पाएंगे, और आपका समय बर्वाद हो जाएगा, जब आप ए एक बार में एक ही कार्य करें और उसे सही ढंग से कर समय की बरबादी से बचें जब आप एक समय पर एक कार्य को करते हैं तो आप उस कार्य को एक अच्छे फोकस और कॉंसेंटरेशन के साथ कर पाते हैं पिर्ति दिन कार्यों की सूची बनाएं अपने पिर्ति एक कार्यों की एक स्रेणी बनाएं एक तरह के कार्यों को एक स्रेणी में करें और अपना कम समय वरबात करें प्रतेक्स रेणी के कार्य करने के लिए निर्धारित समय रखें और उसी समय सीमा में ही कार्यों को करें इससे आपके समय का पिरबंधन सही डंग से हो पाएगा जब आप प्रती दिन अपने कार्यों की सूची बनाते हैं तो आपको उस दिन जो भी कार्रे करना है, उसका द्यान रहता है, और आप अपने उन सभी कार्रे को योजना के अनुसार पूरा कर पाते हैं, इससे आपका समय भी बज़ता है, और आप अपने समय का सुद्ध उप्योग सही तरीके से कर पाते हैं, इससे पिर्ति दिन कार्रे में जो सबसे महत्पून हैं आप उसे सबसे पहले कर पाते हैं किसी भी कार्रेगों करने से पहले उसे समझें ताकि उसको कि आपको उस कार्रेगों करने में परेशानी ना हो और ज्यादा समय बरबाद ना करें जब आप ऐसा करेंगे तो आपका कार्रेग सही समय पर होगा अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर क्लिक करना नहीं भूलें आपको टाइम मेंनिमेंट का कौन सा पॉइंट सबसे महत्पूर लगा हमें कमेंट पॉक्स में जरूर बताएं थैंक्स पॉर वाचिए